Hello my dear friends, welcome to Lucky Education. और आज हम देखेंगे Pituitary Gland के बारे में। हम पढ़ रहे हैं ENDOCRINE System और ENDOCRINE System में हमने इंट्रोडक्शन पढ़ लिया और कई सारी ग्लैंड्स के बारे में भी डिस्कस कर लिया है। आज हम जानेंगे Pituitary Gland के बारे में। एक चीज़ आप हमेशा ध्यान रखना, एक क्वेश्चन पूछा भी जा सकता है कि ह्यूमन ब्रेन में कौन-कौन सी ग्लैंड पाई जाती हैं, तो ग्लैंड के नाम बताने तो आपको ध्यान रखना है तीन ग्लैंड पाई जाती हैं, हाइपोथैलेमस, पिट्यूटरी और एक होती है पीनियल। तीन ग्लैंड पाई जाती हैं हमारे ब्रेन में, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कौन-कौन सी हैं, हाइपोथैलेमस, पीनियल और Pituitary Gland. इन तीनों के नाम आपको हमेशा ध्यान रखने हैं। हम आज देखने वाले हैं Pituitary Gland के बारे में। तो ये हमारा मस्तिष्क हो गया, जिसको ह्यूमन ब्रेन बोलते हैं। ह्यूमन ब्रेन में ये ध्यान रखना, ये हो गई आपकी हाइपोथैलेमस, और हाइपोथैलेमस के नीचे यहाँ पे बिल्कुल मटर की शेप में, किसकी शेप में, मटर की शेप में आप देख सकते हो, ये वाली जो शेप है मटर की तरह, ये है आपकी Pituitary Gland. तो ध्यान देना इसकी पोजीशन कहाँ है वो बहुत ज़रूरी है। हाइपोथैलेमस जो ग्लैंड होती है उसके जस्ट नीचे क्या होती है, Pituitary Gland होती है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। पहली बात तो Pituitary Gland जो होती है ब्रेन में होती है और जस्ट बिलो the hypothalamus, और इसके दो भाग होते हैं, एक इसका पीछे वाला और एक इसका आगे वाला। आगे वाले भाग को बोलते हैं एंटीरियर पिट्यूटरी और पीछे वाले को बोलते हैं पोस्टीरियर पिट्यूटरी। जनरली ये जो वर्ड है पोस्टीरियर का मतलब पीछे वाला और एंटीरियर का मतलब आगे वाला, इतना आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बेसिक बेसिक चीज़ें यहाँ पर और क्लियरली देख सकते हो। ये है आपकी हाइपोथैलेमस, हाइपोथैलेमस के नीचे ये है आपकी पिट्यूटरी, आगे वाला एंटीरियर लोब, पीछे वाला पोस्टीरियर लोब, लोब मतलब हिस्सा, ठीक है। तो पिट्यूटरी ग्लैंड्स, ये एक तो ध्यान रखना, ये ग्लैंड जो होती है हाइपोथैलेमस ग्लैंड के नीचे होती है। इसको दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं, एडिनो हाइपोफाइसिस और न्यूरो हाइपोफाइसिस। ध्यान देना, एडिनो हाइपोफाइसिस और न्यूरो हाइपोफाइसिस मतलब जो आगे वाला हिस्सा है इसको बोलते हैं एडिनो हाइपोफाइसिस और जो पीछे वाला हिस्सा है इसको बोलते हैं न्यूरो हाइपोफाइसिस, ठीक है। तो adenohypophysis is called anterior, anterior pituitary gland and neurohypophysis is called posterior pituitary gland, ठीक है। सिंपल सा ध्यान रखना, दो भाग हैं इसके, कौन कौन से, एडिनो हाइपोफाइसिस जिसको क्या नाम देते हैं, दिया गया है क्या और किस नाम से जानते हैं, एंटीरियर Pituitary Gland के नाम से, और न्यूरो हाइपोफाइसिस को जानते हैं पोस्टीरियर पिट्यूटरी, Pituitary Gland के नाम से, ठीक है। सिंपल है, लोकेशन ध्यान रखना, हाइपोथैलेमस के नीचे दो भाग, एडिनो हाइपोफाइसिस, न्यूरो हाइपोफाइसिस, या ऐसे भी कह सकते हो एंटीरियर Pituitary Gland और posterior, anterior pituitary gland and posterior pituitary gland, okay. अच्छा, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे, और ये क्वेश्चन जनरली पूछा जाता है, ट्रिपल स्टार दूंगा मैं इस क्वेश्चन को, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जो Pituitary Gland होती है इसको हम बोलते हैं मास्टर ग्लैंड। क्या बोलते हैं, मास्टर ग्लैंड। Pituitary Gland को मास्टर ग्रंथि क्यों कहा जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो एक चीज़ मैं यहाँ पे आपको कॉमन सी चीज़ बताता हूँ, हमारा जो मतलब, अ, कंट्रोल मैकेनिज्म कैसी है बॉडी की, आपको पता है हमारी बॉडी में जो सीपीयू है, कंप्यूटर का जैसे सीपीयू होता है ना, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। ऐसी हमारी बॉडी का सीपीयू है ब्रेन। कौन है? ब्रेन। अब ब्रेन सिग्नल देता है आपको किसको? हाइपोथैलेमस को। किसको देगा? हाइपोथैलेमस। और हाइपोथैलेमस सिग्नल देती है Pituitary Gland को, और Pituitary Gland बॉडी में बाकी ग्लैंड्स को क्या करती है? कंट्रोल करती है। तो सिंपल सा मैकेनिज्म आपको ध्यान रखना है कि आपका जो ब्रेन है सिग्नल किसको देगा? हाइपोथैलेमस को। हाइपोथैलेमस किसको देगा? Pituitary Gland को। और Pituitary Gland के अंडर में बाकी सारी ग्लैंड्स आती हैं, ठीक है, जनरली। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि कैसे हमारी मतलब सिस्टम है, ठीक है। तो हाइपोथैलेमस किसको कंट्रोल करता है? पिट्यूटरी को। पिट्यूटरी बॉडी की बाकी ग्लैंड्स को क्या करती है? कंट्रोल करती है। चूंकि पिट्यूटरी का क्या करती है, बाकी जो ग्लैंड्स हैं उसमें से कौन-कौन से हार्मोन्स निकल रहे हैं, कब हार्मोन सीक्रेशन करना चाहिए, कब, कब नहीं करना चाहिए, तो उन सारे फंक्शंस को कंट्रोल करती है पिट्यूटरी। इसलिए Pituitary Gland को हम क्या बोलते हैं? मास्टर ग्लैंड। यहाँ पे देख सकते हो हाइपोथैलेमस, हाइपोथैलेमस के नीचे आपकी पिट्यूटरी, और पिट्यूटरी से बहुत सारी जो बॉडी की ग्लैंड्स हैं इनको कंट्रोल किया जा रहा है। तो Pituitary Gland कुछ हार्मोन्स निकालती है, वो हार्मोन्स कहाँ तक जाते हैं? और, और जो भी रिलेटेड ग्लैंड है वहाँ तक जाते हैं, और फिर वो वहाँ उसमें से भी क्या निकलते हैं? हार्मोन्स। जनरली ग्लैंड में से आपको पता है क्या निकलते हैं? हार्मोन्स निकलते हैं, और वही क्या करते हैं? कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में हेल्प करते हैं, बॉडी के कई सारे फंक्शंस को कंट्रोल करते हैं, ठीक है। तो इतना सा आपको आंसर लिख के आना है, काम चल जाएगा। This is the master gland of the body because it control the secretions of most of the hormones. मतलब बॉडी में जो ज़्यादातर हार्मोन्स निकलते हैं, और ध्यान देना हार्मोन्स कहाँ से निकलते हैं? ग्लैंड में से निकलेंगे। और ग्लैंड कहाँ है? बॉडी के अलग अलग पार्ट्स में ग्लैंड्स पाई जाती हैं, तो उन ग्लैंड्स के हार्मोन्स को कंट्रोल कौन करता है? Pituitary Gland कंट्रोल करती है, इसलिए इसको हम बोलते हैं master gland of the body. बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन कौन से हार्मोन्स निकलते हैं? हो सकता है दो हार्मोन आपसे पूछ लिया जाए पेपर में कि write the name of any two hormones which is secreted by the pituitary gland. तो यहाँ पे कई सारे नाम दे रखे हैं, जैसे सोमेटोट्रोपिन जिसको ग्रोथ हार्मोन के नाम से जाना जाता है, प्रोलैक्टिन, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन जिसको टीएचएस के नाम से भी जानते हैं, ऑक्सीटोसिन, वैसोप्रेसिन, गोनेडोट्रोपिन, ये हार्मोन से जो कहाँ से निकलते हैं? Pituitary Gland से निकलते हैं। तो इनके नाम आपको याद रखने हैं। तो यहाँ पर Pituitary Gland हमारी फिनिश होती है। So thank you, thank you so much, keep learning, keep enjoying and God bless you all.